एबीवीपी जिला संयोजक का छात्रों ने किया अभिनंदन। बाड़ी से खास खबर। पिछले कई महीनों से ब्रज यूनिवर्सिटी के परीक्षा परिणाम में धांधली को लेकर छात्र आंदोलन कर रहे थे। एबीवीपी के जिला प्रमुख दिनेश गुर्जर के नेतृत्व में छात्रों ने आंदोलन किया तथा ब्रज यूनिवर्सिटी के प्राचार्य विधायक रोहित बोहरा एवं जिला कलेक्टर से ज्ञापन देकर समस्या के समाधान की अपील की थी। अब जाकर समस्या का समाधान हुआ है तथा ब्रज यूनिवर्सिटी ने बीए, बीएससी सेकेंड ईयर के रिजल्ट में ड्यू एवं फेल छात्रों को मिनिमम पासिंग मार्क्स देकर उत्तीर्ण किया है। समस्या के समाधान के लिए प्रयास करने वाले छात्र नेता दिनेश गुर्जर का गत दिवस गांधी पार्क बाड़ी में अभिनंदन किया गया। इस अवसर पर छात्र तमेश राज, प्रशांत शिवहरे, तौसीफ खान, रजत मंगल और आयुष ने एबीवीपी के जिला संयोजक दिनेश गुर्जर का स्वागत किया और खुशी का जश्न मनाया। सीए में उत्तीर्ण हुए छात्र ने कस्बा का नाम किया रोशन। बाड़ी की खास खबर। कस्बा निवासी गौरव गर्ग, पुत्र श्री दिनेश कुमार गर्ग, अपेक्स कंप्यूटर ने सीए फाइनल की परीक्षा अव्वल नंबर से पास कर धौलपुर जिले में बाड़ी का और समाज का और परिवार का नाम रोशन किया है। गौरव गर्ग ने बताया कि उन्होंने अपनी कक्षा 10 तक पढ़ाई कृष्णा विद्यापीठ हथियापुर बाड़ी से प्राप्त की तथा उच्च माध्यमिक परीक्षा महाणा स्कूल धौलपुर से प्रथम स्थान में उत्तीर्ण की थी। इनके पिता दिनेश कुमार एक दुकानदार हैं तथा माता एक गृहिणी हैं। गौरव गर्ग अपनी सफलता का श्रेय चाचा चाची, गुरुजन एवं अपने बड़े भाई अंकित गर्ग को दिया है। इस उपलब्धि को हासिल करने के लिए गौरव गर्ग ने अपने पढ़ाई काल में काफी संघर्ष किया। गौरव ने छात्र छात्राओं को संदेश देते हुए कहा कि अगर इच्छा शक्ति प्रबल है तो जीवन में सब कुछ मिल सकता है। बाड़ी से काना खिदरपुर वालों की रिपोर्ट। स्थायी पुलिस चौकी का भूमि पूजन तथा आत्मरक्षा शिविर का हुआ आयोजन। सरमथुरा से खास खबर। जिला कलेक्टर धौलपुर द्वारा सरमथुरा तहसील के गांव झिरी में पुलिस चौकी निर्माण हेतु भूमि का आवंटन किया गया। चंबल के बीहड़ में स्थित गांव झिरी आए दिन डकैतों एवं बदमाशों की गतिविधियों का केंद्र बना रहता है, जिससे ग्रामीणों में हमेशा भय व्याप्त रहता है। झिरी के सरपंच प्रतिनिधि संजू जादव ने बताया कि जिला कलेक्टर राकेश कुमार जायसवाल की पहल पर मात्र तीन दिन के अंदर पुलिस चौकी के लिए भूमि आवंटित कर दी गई, जहां गत दिवस जिला कलेक्टर राकेश कुमार जायसवाल, जिला पुलिस अधीक्षक केसर सिंह शेखावत ने पहुंचकर पूर्ण विधि विधान से भूमि पूजन किया। कार्यक्रम में उपस्थित रहे एसपी केसर सिंह शेखावत ने भूमि आवंटित करने पर जिला कलेक्टर का आभार व्यक्त करते हुए कहा कि यहां अस्थायी पुलिस चौकी बनने से ग्रामीणों को काफी लाभ होगा तथा पुलिस व्यवस्था भी चुस्त दुरुस्त रहेगी। इस अवसर पर जिला शिक्षा अधिकारी सियाराम मीणा, मुख्य चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर गोपाल गोयल आदि अधिकारियों के साथ पूर्व विधायक दलजीत सिंह चीकू उपस्थित रहे। पूर्व विधायक ने झिरी गांव में पुलिस चौकी निर्माण के लिए एक लाख देने की घोषणा की। एक अन्य कार्यक्रम में ग्राम पंचायत झिरी में बालक बालिकाओं को आत्मरक्षा प्रशिक्षण शिविर में आत्मरक्षा के गुर सिखाए, साथ ही स्वास्थ्य संबंधी जानकारी दी गई।
गाँव में आयोजित आईपीई ग्लोबल के उड़न तारा के अंतर्गत किशोर स्वास्थ्य कार्यक्रम को संबोधित करते हुए जिला कलेक्टर ने कहा, अभिभावकों को अपने किशोर किशोरियों की क्षमता को समझकर उन्हें उचित वातावरण दें तो वह पढ़ लिखकर अपने परिवार क्षेत्र का नाम रोशन कर सकते हैं। टीका पूर्णतः सुरक्षित है, अपनी बारी आने पर टीकाकरण अवश्य करवाएँ। विजय प्रताप सिंह राठौर। दूसरे चरण में अधिशासी अधिकारी व अन्य कर्मचारी ने करवाया कोविड वैक्सीनेशन। बाड़ी से खास खबर। अधिशासी अधिकारी विजय प्रताप सिंह राठौर ने शुक्रवार को कोविड वैक्सीनेशन के दूसरे चरण में बाड़ी अस्पताल टीकाकरण स्थल पहुंचकर दस बजकर बीस मिनट पर कोविड वैक्सीनेशन करवाया। अधिशासी अधिकारी ने वैक्सीनेशन के बाद बताया कि कोविड वैक्सीनेशन पूरी तरह सुरक्षित है। उन्होंने कहा कि लोगों के जीवन को बचाने के लिए यह सबसे बड़ा सुरक्षा कवच है। इस मौके पर चिकित्सा एवं स्वास्थ्य कर्मियों से अपील की कि आप अपनी लड़ाई उसी प्रकार जारी रखें। बाड़ी शहर के निवासियों से अपील की आपकी जब बारी आए तो आप भी टीकाकरण अवश्य करवाएं। बाड़ी से काना खिदरपुरिया की खास। छेड़छाड़ का विरोध किया तो शख्स ने महिला को बीच सड़क पर पीटा, तमाशा बनी पब्लिक। धौलपुर की प्रमुख खबर। स्थानीय चूड़ी मार्केट में एक महिला के साथ मारपीट का मामला सामने आया है। महिला की गलती बस इतनी थी कि वह अपनी बेटी के साथ हुई छेड़खानी का विरोध कर रही थी। इसी बात पर एक शख्स वहशी बन गया और बुजुर्ग महिला की पिटाई लगा दी। बुजुर्ग महिला को सरेरा सड़क पर बेरहमी से पीटना शुरू कर दिया। महिला अकेली सड़क पर खड़े तमाशा देख रहे लोगों से मदद की गुहार लगा रही थी। इतना ही नहीं, आरोपी ने महिला की बिजली के तार से जमकर पिटाई की, लेकिन उसकी मदद करने के लिए कोई नहीं पहुंचा। ये मामला निहालगंज थाना क्षेत्र के चूड़ी मार्केट का है।
बोल तो तुमने जी बड़ा रहा मैं।
मामला क्या है?
मामला जी है कि बच्ची बाजार को आई दोनों, एक तो शादीशुदा जो कुआरी है सो लेके नहीं जाते बोला मॉर्निंग ते आगे पीछे मोटरसाइकिल पे लगावे सीटी लगावे।
जी। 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 जी।
मोनी ने बोली क्या कह रहे तू मैं भैया तू तू तो को को बात है तू तुम्हारे आगे पीछे डोल लो है।
जी। जी।
ए कि तू तो ऐसे ही डोल तू और तो जाने जो कहीं राम में सिसोनी क्या जान तू है तू बहुत बहुत पैसा आया है।
जी। जी।
है कि माता चोर वो भोसड़ी को को तो मैं आगे
जी। कौन बोला था ये?
वो जी बोलो जी।
आपको क्यों रोका इन्होंने?
का पता क्यों रोका जाए पूछो।
आप जानते हो इनको?
हम को हम कछु हम जरा मना देखो हम जानते ही ना ने।
क्या नाम है आपका?
चलो भाई तुम चलो।
कोविड 19 वैक्सीनेशन के दूसरे चरण में फ्रंटलाइन वर्कर्स को लगेगी वैक्सीन। जयपुर से खास खबर। प्रदेश में दो लाख उनतालीस हजार से ज्यादा फ्रंटलाइन वर्कर्स को लगेगी वैक्सीन। दूसरे चरण में सीमा सुरक्षा बल, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल, सभी सैन्य बलों को लगाया जाएगा कोरोना का टीका। राजस्व स्थानीय निकाय, पंचायती राज, पुलिस कर्मियों का भी होगा टीकाकरण। राजस्व विभाग के 22,520, स्थानीय निकायों के पचपन हजार तीन सौ बासठ, पुलिस एवं सैन्य बलों के एक लाख इकसठ हजार दो सौ छत्तीस कार्मिकों का पंजीकरण कोरोना वैक्सीनेशन के लिए किया गया है।
छह माह से फरार चल रहे दो रेत माफियाओं को पुलिस ने किया गिरफ्तार, न्यायालय ने भेजा जेल। राजाखेड़ा से खास खबर। थाना पुलिस ने करीब छह माह से फरार चल रहे दो रेत माफियाओं को गिरफ्तार करने में सफलता हासिल की है। थाना प्रभारी हनुमान सहाय ने बताया कि जिला पुलिस अधीक्षक के निर्देशन में अवैध चंबल रेता बजरी का परिवहन एवं भंडारण करने वालों के विरुद्ध अभियान चलाया जा रहा है। अभियान का सुपरविजन अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक बचन सिंह मीणा और सीओ मनिया मनोज कुमार गुप्ता के द्वारा किया जा रहा है, जिसके फलस्वरूप थाना पुलिस ने मुकदमा नंबर 122 2020 में करीब छह माह से फरार चल रहे वांछित आरोपी देवेंद्र उर्फ करुआ पुत्र केदारनाथ निवासी गढ़ी टडावली और बंटी उर्फ रघुराज पुत्र राधा वल्लभ निवासी गढ़राई हाल निवासी वार्ड नंबर 18 राजाखेड़ा को गिरफ्तार करने में सफलता हासिल की है। उक्त आरोपियों पर अवैध चंबल रेता बजरी का स्टॉक एवं परिवहन करने के मामले में आईपीसी एवं वन्य जीव संरक्षण अधिनियम व फॉरेस्ट एक्ट के अंतर्गत मामला दर्ज है। पुलिस ने आरोपियों को न्यायालय के समक्ष पेश किया, जहां उन्हें न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया। राजाखेड़ा से संवाददाता बुद्ध सिंह उदैनिया की रिपोर्ट। कार्यशाला में बताया टीकाकरण का महत्व। राजाखेड़ा से खास खबर। आज सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में अरावली व यूनिसेफ जयपुर के सहयोग से प्रभात संस्थान धौलपुर के तत्वाधान में प्रभावशाली जनप्रतिनिधि, धर्मगुरु एवं महिलाओं का नियमित टीकाकरण पर उन्मुखीकरण कार्यशाला का आयोजन किया गया, जिसमें प्रभात संस्थान के सचिव राकेश कुमार ने बताया कि जो टीकाकरण से वंचित व ड्रॉप आउट बच्चे हैं, उन परिवारों को टीकाकरण की मुख्य धारा से जोड़ने में प्रभावशाली लोगों की बड़ी भूमिका हो सकती है। ब्रजेश कुमार मंगल उप जिला कलेक्टर द्वारा सरकार की योजनाओं के बेहतर क्रियान्वयन के बारे में बताते हुए टीकाकरण के महत्व पर जोर दिया। कार्यशाला में कौन कौन से टीके किन किन बीमारियों से बचाते हैं पर विस्तृत चर्चा की गई। इस अवसर पर डॉक्टर धीरेन्द्र कुमार दुबे मुख्य ब्लॉक चिकित्सा अधिकारी ने सभी उपस्थित लोगों से आह्वान किया कि राजाखेड़ा में टीकाकरण शत प्रतिशत होना जरूरी है। कार्यक्रम में ब्राह्मण समाज के अध्यक्ष गौरी शंकर उपाध्याय, परशुराम सेवा समिति के अध्यक्ष दिलीप पारासर, बी एन मुदगल, बालकिशन शर्मा, उत्तम सिंह, मुकेश चंद, विनोद कुमार आदि गणमान्य लोग उपस्थित रहे। राजाखेड़ा से संवाददाता बुद्ध सिंह उदैनिया की रिपोर्ट। सभी जिलों में होगी आर्मी की भर्ती, नोटिफिकेशन जारी। जयपुर से खास खबर। प्राप्त जानकारी के अनुसार राजस्थान के सभी जिलों के लिए आर्मी भर्ती रैली 2021 का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। प्रदेश के सभी जिलों में आर्मी में भर्ती होने के लिए भर्ती रैली का आयोजन होगा। इसके लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन 28 फरवरी 2021 तक करवाए जा सकते हैं। इसके बाद रैली का आयोजन 8 मार्च से 30 मार्च तक किया जाएगा।
केंद्रीय विद्यालय प्रबंधन समिति की बैठक का हुआ आयोजन। शैक्षणिक व्यवस्थाओं में सुधार जरूरी, जिला कलेक्टर। धौलपुर से खास खबर। केंद्रीय विद्यालय समिति की बैठक जिला कलेक्टर राकेश कुमार जायसवाल की अध्यक्षता में हुई। इस दौरान स्कूल प्रबंधन द्वारा चलाए जा रहे विभिन्न कार्यक्रमों पर विस्तार से चर्चा की गई। उन्होंने स्कूल प्रबंधन से स्कूल में निर्माण कार्य, सौंदर्यीकरण, शिक्षण स्तर के बारे में आदि पर विस्तार से जानकारी ली। उन्होंने कहा, सभी अध्यापक शिक्षण स्तर सुधारने के लिए समन्वित प्रयास करें। विद्यार्थियों का कोर्स निर्धारित समय के अनुपात में अवश्य पूरा किया जाए। विद्यार्थियों का समय समय पर टेस्ट एवं उनके लिए विभिन्न प्रकार की गतिविधियां भी आयोजित की जाएं। उन्होंने गार्डन सौंदर्यीकरण, खेल के मैदान की साफ सफाई, फर्नीचर, शौचालय, पीने के पानी आदि के बारे में विस्तार से चर्चा करते हुए समस्याओं को जाना और आवश्यक निर्देश दिए।